प्रक्ति A, B और C जिनके बेतन का योग 72,000 रुप है A का बेतन मालजे A ही है, B का बेतन B है और C का बेतन C है तो तीनों की बेतनों का योग कितना है? 72,000 रुप है ठीक है? A अपने बेतन का 80% B 85% और C 75% खर्चा करते तक और बचत का अनुपाद उनका 8, 7, 9, 7, 20 है तो A अपने बेतन का 20% बचाता है A जो है कितना बचाता है अपने बेतन का? 20% तो A का 20% बटे B का 85% खर्चा करता है यानि 15 बचाता है, 15% बराबर है 8 बटे 9 ठीक है? यह दिया हुआ है A का 20 प्रसद बटे B का 15 प्रसद बराबर है 8 प्रसद नौ के solve कर लें तो प्रसद से प्रसद कड़ गया और यह हो गया 5 तियां 15 5 चोको 20 चार दुनी 8 तीन तियां 9 ठीक है तो A बटे B बराबर 2 बटे 3 A अनुपात B बराबर 2 अनुपात 3 आ गया यानि आप कह सकते हैं कि यहां से आपको निकल के आया कि B बराबर कितना होगा B बराबर हो जाएगा 3 A बटे दो 3 A अपॉन 2 A और B का अनुपात इस तरीके से निकल गया फिर से C का ले लें अगर C का ले लें तो C क्या है 75 प्रसद खर्च करता है यानि A का 20 प्रसद फिर से A के साथ ही पुलना कर सकते है A का 20 प्रसद बटे C का 25 प्रसद C का 25 प्रसद एक इसके बराबर है 8 बटे 20 के A का 8 लेंगे ना और B का 20 C का 20 सोरी C का 20 तो 8 बटे 20 के बराबर है ठीक अब यह 5 से अगर हम काटे तो 5 पचे 25 पाँच चोको 20 4 से काटे तो 4 दूनी 8 2 से काटे तो 2 दहूं 20 ठीक है और फिर यहां 5 से काटे तो 5 दूनी 10 पूरा कट गया एक तरीके से हो गया C बराबर 2 A के क्या निकल के आया यहां से C बराबर 2 A के यह चीज़े निकल के आया अब यह सारा वेल्यू अगर हम रख दें किसमें समीकरण 1 में समीकरण 1 इसको ठीक तो B का मान क्या है 3 A अपाँट 2 मतलब बीड़े तो A की जगा A रह जाएगा B की जगा 1.5 A हो जाएगा और C की जगा कितना हो गया 2 A बराबर 72,000 होगा सब को जोड़ने तो A प्लस 2 A, 3 A, और डिड़ A 4 A, 4 A 4 A बराबर 72,000 तो A बराबर कितना हो गया A बराबर 72,000 बटे 4, बटे 4 साडे 4 का मतलब क्या होता नौब बटे दो लिख सकते हैं उसे ठीक हैं नौब अठी 72 आठ बार में बट जाएगा आठ हजार हो गया ठीक हैं बुरें दो आठ दो नी 16,000 16,000 आपका उतर आ गया एक बेतन कितना था यही पूछा गया था तो यह आपका उतर आ गया 16,000